हेलो दोस्तों, बिल्कम बैक टो मैं चैनल, दोस्तों आज हम आपसे एर फोर्स स्कूल में आयो हुए विगेंसी के बारे में बात करेंगे, यानि कि दोस्तों इसमें बायो सेना में विगेंसी आयो हुई है, चलिए दोस्तों इसमें देख लेते हैं कि इसमें कितनी पोस्ट के गई है principal के लिए दोस्तों इसमें senior secondary school में principal के लिए वेकेंसी आई हुई है जिसके लिए एक वेकेंसी रखी गई है दोस्तों बात करें इसमें qualification and education की इसमें master degree भी थे minimum 50% of great marks के candidate भी हम को apply कर सकते हैं दोस्तों साथ में इसमें bachelor of education degree के candidate भी हम को apply कर सकते हैं जिन्होंने अपने course को government of India की या UG ही से अपने course को qualified किया हो दोस्तों इस post के लिए experience candidate भी हम को apply कर सकते हैं जिसमें इसमें latest two year as a PGT के candidate भी हम को apply कर सकते हैं जिन्हें दो साल का experience हो और साथ में दोस्तों इसमें three years teaching experience as a TCT के candidate भी eligible हैं दोस्तों बात करें इसमें age limit की कि इस vacancy में age limit कित्ती रखे जा रही है तो इसमें minimum 35 साल और maximum 50 साल की age limit रखी गई हैं दोस्तों इसमें women's candidate and physical challenge candidate के लिए पांच साल की रिलेक्सर विलेज भी रखी गई हैं दोस्तों इसकी अगली पोस्त है PGT physics के लिए जिसके लिए एक वेकेंसी आई हुई है दोस्तों बात करें इसमें qualification की तो इसमें अगली विकेंसी है PGT chemistry के लिए जिसके लिए एक वेकेंसी रखी गई है और इसमें qualification master degree in chemistry बायो केमेस्टी के कंडिडियेट इस फ़ाम को अप्लाई कर सकते हैं दोस्तों इसमें एगली पोस्त है PGT computer science के लिए जिसके लिए एक वेकेंसी रखी गई है और इसमें qualification master degree in mathematics andوتish के कंडियेट computer science and IT के कंडियेट इस फ़ाम को अप्लाई कर सकते हैं साथ में दोस्तों इसमें diploma from an institution के कंडियेट इस फ़ाम को अप्लाई कर सकते हैं दोस्तों और इसमें पीटर्च एन बीई के कंडिडेट और पोस्ट ग्रिजिट डिप्लोमा इन कंप्यूटर के कंडिडेट भी इस फार्म को समिट करने के लिए अलिस्बर है साथ में दोस्तों इसमें MSC Computer Science और MCA के कंडिडेट भी इस फार्म को अप्लाई कर सकते हैं दोस्तों इसमें अगली पोस्ट है PZT Biology के लिए जिसके लिए एक वेकंसी रखी गई है दोस्तों इसमें qualification Master Degree in Botany, Zoology, Life Science, Bioscience के कंडिडेट इस फार्म को अप्लाई कर सकते हैं दोस्तों और इसमें Microbology and Biotechnology के भी कंडिडेट इस फार्म को समिट कर सकते हैं दोस्तों इसमें अगली पोस्ट है PZT Commerce के लिए जिसके लिए एक वेकंसी रखी गई हैं इसमें qualification Master Degree in Commerce with Accounting and Cost Accounting and Finance Accounting के कंडिडेट इस फार्म को अप्लाई कर सकते हैं दोस्तों इसमें अगली पोस्ट है PZT Economics के लिए जिसके लिए एक वेकंसी दी गई हैं इसमें qualification master degree in economics and applied economics and business economics के candidate इस हम को submit कर सकते हैं दोस्तों इसमें अगली post PGT history के लिए है जिसके लिए एक vacancy रखी गई है और इसमें qualification master degree in history के candidate इसमें हम को apply कर सकते हैं दोस्तों दोस्तों इसमें अगली post रखी गई है PGT geography के लिए जिसके लिए एक vacancy दी गई है दोस्तों इसमें master degree in geography के candidate इस firm को apply कर सकते हैं दोस्तों इसमें ऐसे ही और भी vacancies में vacancies की post आई हुई है तो आप इसे हमारे description box में notification के link मिल जाएगी जिसके थुरू आप इस vacancy की और भी detail ले सकते हैं दोस्तों बात करें इसमें age limit की की इस vacancy में सबकी age limit क्या निर्धारित की गई है तो इसमें minimum 20 साल और maximum 50 साल की age limit निर्धारित की गई है दोस्तों जिसमें जिसकी counting 1 July 2021 की से की जानी है दोस्तों इसमें women's candidate and physically challenged candidate के लिए 5 साल की रिलक्से भी रखी गई है दोस्तों बात करते हैं इसमें qualifications की तो इसमें knowledge of computer application and especially MS-DOS की knowledge होने के साथ साथ यहां पे ability to read and write, communicate in Hindi के candidate ही इस firm को apply कर सकते हैं जिनके अंदर यह eligibility होनी चाहिए दोस्तों अब बात करते हैं का आप इसके firm को कैसे apply कर सकते हैं तो दोस्तों इसके लिए हमारे description box में आपको link मिल जाएगा जिसके तुरु आप अपने firm को apply कर सकते हैं दोस्तों दोस्तों इसमें notification की link भी हमारे description box से आपको मिल जाएगी जिसके तुरु आप इस वेकेंसी की सारी detail ले सकते हैं तो चली दोस्तों आप देख लेते हैं इसमें इसकी important date की तो इसमें दोस्तों इसका firm submit होना already start हो गया है और इस firm को submit करने की last date 15 फर्वरी 2021 की रखी गई है दोस्तों इसमें इसके firm write and test and demo class and interview की date यहां पे March 2021 में रखी गई है first week के तो दोस्तों अगर आपको हमारी information पसंद आई हो तो इस वीडियो को like करें, share करें और हमारे channel को subscribe करें Thank you for watching and listening